हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। कॉमन सी iPhone बाइंग मिस्टेक जो हर iPhone यूजर जो है करता है, एंड्रॉइड से iPhone पे जा रहे हो या iPhone से iPhone पे जा रहे हो, ये मिस्टेक जो है बहुत ही कॉमन है और काफ़ी सारे लोग जो है ये मिस्टेक करते हैं। ये क्या मिस्टेक है? डेटा ट्रांसफर की मिस्टेक है। कि डेटा ट्रांसफर की मिस्टेक क्या है कि आप चले जाते हो अपना पुराना iPhone लेके एप्पल स्टोर में या किसी भी दुकान में और आप उनको बोलते हो भाई नया iPhone लेना है, लेकिन आपको पुराना जो डेटा है वो नए iPhone पे रिस्टोर करना है, ये बैकअप बनाओ और इसको रिस्टोर करो। क्यों अपना डेटा आप दूसरे के हाथ में देते हो जो एप्पल ने आपके लिए इतने अच्छे मेथड्स बना के रखा है कि अगर आपके पास दोनों iPhone है, नया पुराना, तब भी आप फ्री में डेटा ट्रांसफर कर सकते हो विद इन सेकेंड्स। और अगर आपके पास iPhone नहीं भी है, नया वाला आने वाला है, पुराना वाला पहले आप बेचेंगे बाद में नया वाला लेंगे, आपने ऑनलाइन मंगाया और पुराना वाला जो है ट्रेड इन किया है, उस केस में भी जो है आप डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं बिना वो कुरियर पार्टनर जो कुरियर बॉय होगा उसको रुकाए, आपका डेटा जो है कंप्लीटली पुराने iPhone से नए iPhone पे रिस्टोर हो जाएगा। तो ये data transfer free of cost, हर चीज WhatsApp chat, photos, images, messages, call log, हर चीज जो है कंप्लीट आपको पुराने iPhone से नए iPhone पे लेके जाना है। अगर वो iPhone आपके पास नहीं है तब भी, अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है तब भी। तो ये कैसे पॉसिबल है? ये पॉसिबल हुआ है iOS 15 के एक नए फीचर के साथ, जिसका डेमोन्स्ट्रेशन मैं दूंगा, और जो पुराना मेथड है जहां पे दोनों iPhone साथ साथ रख के भी आप कर सकते हो उसका भी डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा, ताकि आप लोगों को क्लियर कट समझ में आ जाए कि पुराने iPhone का जो डेटा बैकअप है वो नए iPhone पे कैसे लेके जा सकते हो, ताकि आप किसी और की मदद नहीं ले और अपने डेटा को, अपनी प्राइवेसी को, अपनी सिक्योरिटी को रिस्क पे ना डाले। तो चलिए दोस्तों, आपको दोनों मेथड जो है अच्छे से समझाता हूँ। दोस्तों डेटा ट्रांसफर करना है हमको पुराने iPhone से नए iPhone पे, लेकिन जनरली पब्लिक जो करती है वो ये करती है कि अपना iPhone पहले बेच देती है या फिर एक्सचेंज ऑफर में लेती है। जब एक्सचेंज ऑफर में आप लेंगे तो आपके पास टाइम होता नहीं है। ऑनलाइन अगर आपने खरीदा है तो आपके पास कुरियर पार्टनर आएगा, पुराना iPhone लेगा और नया iPhone लेके चले जाएगा। तो आप बैकअप बनाएंगे कैसे अगर आपके पास पीसी नहीं है तो, और रिस्टोर कैसे करेंगे उसको? तो यहाँ पे एप्पल ने जो है आपका काम कर दिया आसान। iOS 15 आपके iPhone में होना जरूरी है, तो सेटिंग में चले जाइए और यहाँ पे जो है आपको जाना है जनरल में, और you have to make sure कि सॉफ्टवेयर अपडेट आपका iOS 15 का आपके iPhone पे जो है वो किया हुआ है। लेटेस्ट जो भी iOS 15 का अपडेट होगा वो आपको अपने iPhone पे डाउनलोड इंस्टॉल करके रखना है। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है सेटिंग्स के अंदर ही जनरल में, जनरल में चले जाना है। पुराने iPhone पे करने वाला काम है, नया iPhone अभी तक हमारे पास आया नहीं है। ट्रांसफर और रीसेट iPhone पे क्लिक करना है, यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है, और यहाँ पे you have to make sure कि आपका iCloud backup जो है सेटिंग्स में से ऑन है। इसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे जो डेटा बैकअप बनता है आपके एप्पल आईडी का जो नाम है उसके नीचे इस तरीके से दिखाएगा जितना जीबी डेटा होगा, चाहे 100 जीबी हो चाहे 1 टेराबाइट हो, ये कंप्लीट डेटा जो है एप्पल आपको फ्री में बैकअप कर देगा और 21 दिन का टाइम देगा, 21 डेज का, जब तक आप फ्री में इसको अपने नए iPhone पे रिस्टोर कर सकते हो। तो iOS 15 का ये नया फीचर है जहां पे आपको ये फैसिलिटी एप्पल दे रहा है, और 21 दिन के बाद भी डेटा डिलीट डायरेक्टली नहीं होगा, आपको पूछेगा, आप एक्स्ट्रा टाइम के लिए जो है पूछ सकते हो, और ये सारा प्रोसेस जो है कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब दोस्तों हमारा पुराना iPhone बिक चुका है, हमको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं, हमने उसको इरेज करके जो है बेच दिया। नया iPhone जो है हमारे घर आ गया है। यहाँ पे है हमारा iPhone 13।
ये एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ मैं, ये तो मेरा ही iPhone है, आपने इसकी अनबॉक्सिंग भी देख चुके हैं, लेकिन यहाँ पे बता रहा हूँ मैं आपको जस्ट आपको समझने के लिए कि आपका iPhone 13, आपका iPhone 11, कोई भी iPhone है वो आ गया है। यहाँ से इसको ऑन कर दीजिए सबसे पहले। इसके बाद ये जो सेटअप का स्क्रीन है इस पे आपको स्वाइप अप कर लेना है। यहाँ पे आपको जो है अपनी लैंग्वेज चूज कर लेनी, जैसे यहाँ पे इंग्लिश। उसके बाद अपना कंट्री रीजन जो भी है वो चूज कर लीजिए, जैसे यहाँ पे मेरा है इंडिया। इसके बाद गाइज यहाँ पे जो क्विक स्टार्ट वाला मेन्यू आएगा इसमें सेटअप मैन्युअली पे क्लिक कीजिए। इसके बाद जो है कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। इसके बाद अपने वाईफाई से अपने Phone को कर लीजिए कनेक्ट। वाईफाई का पासवर्ड एंटर करने के बाद ज्वाइन पे आप क्लिक कर लीजिए। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपको क्लिक करना है कंटिन्यू पे। यहाँ पे फेस आईडी सेटअप करने बोलेगा तो इसको आप सेटअप लेटर कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी एक पासकोड जो है आप एंटर कर लीजिए। फिलहाल के लिए आपको जो है जरूरी नहीं पासकोड एंटर करना, लेकिन आप कर लीजिए जो भी आप याद रख सके, वो भूलना मत। पुराने iPhone का ही पासकोड भी यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ये पेज पे आ जाएंगे जहाँ पे ऐप्स एंड डेटा लिखा है। अब आपको किस तरीके से रिस्टोर करना है पूछ रहा है, तो आपने बैकअप कहाँ पे बनाया था, iCloud पे बनाया था, तो यहाँ पे restore from iCloud backup click कीजिए और यहाँ पे अपना एप्पल आईडी से साइन इन कर लीजिए। एप्पल आईडी से साइन इन करने के बाद दोस्तों ये टर्म्स एंड कंडीशन वाला पेज आ जाएगा, इसको एग्री कर लो आप लोग। अब यहाँ पे गाइस आप इस स्क्रीन पे आ जाएंगे। जैसे मैंने यहाँ पे आपको बताया था, मैंने एक बैकअप जो है बनाया था आपके सामने ही, तो यहाँ पे वो बैकअप नजर आ रहा है आपको। जिस भी Phone पे आप बनाएंगे उसका नाम यहाँ पे मिल जाएगा और कितने बजे किस दिन आपने बनाया था। अगर मल्टीपल बैकअप्स है तो सभी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे और शो ऑल बैकअप्स करके आप और भी बैकअप्स देख सकते हैं अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो। तो यहाँ पे ये बैकअप जो है मैंने बनाया था, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब अब यहाँ पे अगला स्क्रीन आ जाएगा जहाँ पे पूछेगा आपको make this your new iPhone, तो ऑब्वियसली ये मेरा नया iPhone है, पुराना तो कोई iPhone बचा नहीं मेरे पास। इसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद बस ये सारी चीजें पूछेगा कि आपको अभी ये सीरीज चाहिए, क्या ये चाहिए, क्या वो चाहिए। तो रिस्टोर फ्रॉम आई क्लाउड जो है ये यहाँ पे शुरू हो गया है। एस्टिमेटेड टाइम रिमेनिंग आपको दिखा देगा और कंप्लीट जो आपके पुराने iPhone का डेटा है वो नए iPhone पे रिस्टोर हो जाएगा, एक भी चीज का डेटा लॉस आपका नहीं होगा। अब ये डेटा ट्रांसफर का जो दूसरा मेथड है दोस्तों, ये उन लोगों के लिए है जिनके पास अपना पुराना iPhone भी है और उन्होंने नया iPhone भी लेके आ गए हैं। ये किस केस में हो सकता है कि आपको पुराना iPhone सेल नहीं करना है, घर के किसी मेंबर को देना है या फिर इसको सेकेंडरी Phone के तौर पर यूज करना है कि नया iPhone आप लेके आ गए हो, तो यहाँ पे आपने ट्रेड इन नहीं किया पुराना iPhone, या फिर आपको टाइम मिल गया है ट्रेड इन करने के लिए, आपके दोस्त की दुकान है या फिर आप बाद में उसको बेचने वाले हो, तो इस केस में डेटा ट्रांसफर का जो मेथड है ये और भी ईजी हो जाता है। इसके लिए आपका जो नया iPhone है, जैसे आप उसको बॉक्स में से निकालेंगे, बॉक्स ओपन करेंगे, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जो है इस iPhone को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद ये iPhone जो है इस स्क्रीन पे होना चाहिए। इसके बाद ये डेटा ट्रांसफर का मेथड जो है पॉसिबल है। सपोज आपने मस्ती मजाक में या Phone आ गया तो आपने इसको सेटअप कर दिया ऐसी अपने एप्पल आईडी के साथ, तो आपको सबसे पहले जो है इसको रीसेट करना पड़ेगा। वो आप कैसे कर सकते हो, आपको जो है इसको रीसेट करके जो नया Phone है मैं उसकी बात कर रहा हूँ, पुराने Phone को रीसेट नहीं करना। इसको जो है आप सेटिंग में चले जाएंगे नए Phone के अंदर और यहाँ पे आपको जाना है जनरल में। जनरल में आपको सबसे नीचे चले जाना है और यहाँ पे आपको नए Phone के अंदर दिखेगा ट्रांसफर और रीसेट iPhone, और यहाँ पे जाने के बाद आपको erase all content and setting कर लेना है। इसके इंस्ट्रक्शन फॉलो कर लो और नए Phone का जो सारा डेटा है वो इरेज कर लो ताकि ये वापस जो है इस पोजीशन में आ जाए। जब ये इस पोजीशन में होगा तब आपका डेटा ट्रांसफर जो है आप कर सकते हैं पुराने iPhone से नए iPhone पे बहुत ईजिली। ये कैसे पॉसिबल है, आपको मेक श्योर करना है कि जो आपका पुराना iPhone है उस पर बहुत लोग को आदत होती है ब्लूटूथ ऑफ और वाईफाई ऑफ और एयर ड्रॉप ऑफ, तो ये सारी चीज़ें ऑन रहनी चाहिए। मोबाइल डेटा ऑन रखने की जरूरत नहीं है, वाईफाई, ब्लूटूथ और एयर ड्रॉप ये तीन चीज़ जो है ऑन रहनी चाहिए और आपका Phone जो है अच्छा खासा चार्ज भी रहना चाहिए। नहीं रहेगा तो चार्जर लगा लेना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। Wireless data transfer method है। वाईफाई जो है ज़रूरी है सेटअप करने के लिए। आप पुराने Phone को नए Phone के पास जो है लेके आओ और इसको स्वाइप अप करो। यहाँ पे इसको होल्ड करके रखेंगे तो नए Phone पे जो है आपको कुछ नजर नहीं आएगा, लेकिन पुराने Phone पे आपको एक पॉपअप आएगा इस तरीके का कि setup your new iPhone with this iPhone. तो यहाँ पे इसको कंटिन्यू कर लो। ये दोनों Phone जो है वायरलेसली कनेक्ट हो जाएंगे। नए Phone के ऊपर एक जो है इस टाइप का एक ब्यूटीफुल एनिमेशन आ जाएगा और पुराने Phone का Camera ऑन हो जाएगा। अब इसको यहाँ पे लेके आओ और पुराने Phone से नए Phone को कर लो स्कैन। इसके बाद आपको सिर्फ जो है इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते रहना है और पुराने Phone का सारा डेटा नए iPhone पे ट्रांसफर हो जाएगा। पुराने Phone का जो पासकोड है आपको ये पूछेगा, पासकोड एंटर करने के बाद ये बोलेगा सेटिंग अप योर iPhone और कंप्लीट डेटा, सारा डेटा जितना कुछ आपका डेटा है, चाहे वो मैसेजेस हो, व्हाट्सएप हो, हर चीज़ जो है वो नए iPhone पे हो जाएगी वायरलेसली ट्रांसफर। इसको टाइम लग सकता है depending on the storage that you have on your older iPhone. पुराने iPhone में कितना जीबी डेटा है, सिक्सटी फोर जीबी है, सौ जीबी है, दो सौ जीबी है, पाँच सौ जीबी है, जितना डेटा होगा उतना टाइम लगेगा इसको ट्रांसफर होने के लिए। इसके बाद दोस्तों आप पुराना iPhone जो है साइड में रख सकते हैं और नए iPhone पे जो है आपको सारी चीजें कंटिन्यू करनी है, लेकिन पुराने iPhone को आपको जो है यूज नहीं करना है। थोड़ी देर तक इसको इस तरीके से रखे रहिए। यहाँ पे आपको पूछेगा नए iPhone के ऊपर ट्रांसफर डेटा फ्रॉम iPhone, यानी कि ये जो भी नाम रहेगा, iPhone 12 रहेगा, 12 मिनी रहेगा, आपने कुछ अपना नाम रख लिया होगा वो यहाँ पे दिखाएगा। तो कंटिन्यू पे आप टैप कर लीजिए। इसके बाद ये आपका एप्पल आईडी सेटअप करेगा। इसके बाद दोस्तों आपके एप्पल आईडी का जो पासवर्ड है ये पूछेगा, क्योंकि ऑब्वियसली आपका एप्पल आईडी जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो इसका पासवर्ड आपको पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो फॉरगॉट पासवर्ड कर लेना और पासवर्ड रिट्रीव करके यहाँ पे पासवर्ड आपको एंटर कर देना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएंगे एप्पल के, जो आपको एग्री कर लेना है। उसके बाद दोस्तों ये स्क्रीन पे आप आ जाएंगे, make this your new iPhone. क्या आपको इस iPhone को अपना नया iPhone बनाना है? ऑब्वियसली येस, क्योंकि नया iPhone है आपका। तो यहाँ पे जो है आपको मल्टीपल ऑप्शंस है वो देख लीजिए आप। सेटिंग्स के अंदर आपको जो है यहाँ पे ये सब भी ट्रांसफर कर लेना है, तो ओके करके जो है आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है और keep your iPhone up to date पूछेगा, ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह, कंटिन्यू के सिवा कोई ऑप्शन तो है नहीं, तो यहाँ पे बस आप कंटिन्यू करते चले जाइए। उसके बाद ये सारे ऑप्शंस है, आपको सीरी की रिकॉर्डिंग जो है वो शेयर करनी है या नहीं करनी है, तो इसको नो कर दीजिए, येस कर दीजिए, आपकी मर्जी। अब आपको पुराना iPhone जो है वो नए iPhone के पास रख देना इस तरीके से। इस वक्त पे आप जो है दोनों iPhone यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पे wireless data transfer हो रहा है, तो मेक श्योर कि ये उस टाइम पे आप कर रहे हो जब आपको आपके iPhone का कोई काम नहीं है। अब यहाँ पे सिक्सटी फोर जीबी वाला iPhone है और ये मेरा मेन iPhone नहीं था, तो इतना जो है इसके अंदर ज़्यादा स्टोरेज मैंने इस्तेमाल नहीं किया, तो यहाँ पे चार पाँच मिनट के अंदर ये डेटा ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपके पास ज़्यादा स्टोरेज होगा तो ज़्यादा टाइम भी लग सकता है इसमें। ओके गाइस, तो इस मेथड से अपना ट्रांसफर जो है फाइनली हो गया है कंप्लीट। जो आपका ओल्ड iPhone रहेगा, जैसे यहाँ पे मेरा iPhone 12 mini है, इस पे ट्रांसफर कंप्लीट लिखा आएगा। आप यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप कर दीजिए। ये है अपना ओल्ड iPhone और इसका सारा डेटा जो है complete data including everything, call logs and everything यहाँ पे जो है नए iPhone पे हो गया है ट्रांसफर। यहाँ पे पासकोड एंटर कर लीजिए और पासकोड एंटर करने के बाद आप देखेंगे ये नया जो 13 mini है इस पे सारे ऐप्स वगैरह हर चीज़ जो है वैसा का वैसा ट्रांसफर हो गया।
इनफैक्ट मेरा जो व्हाट्सएप का चैट है वो भी कंप्लीटली ट्रांसफर हो गया। अब मुझे यहाँ पे इस नए iPhone पे अपना पुराना सिम कार्ड जो है वो लगा देना है और यहाँ पे इसको कंटिन्यू कर लेना है यूज़ करने के लिए, और पुराना वाला जो है रीसेट करके मैं अपने फैमिली मेंबर को दे सकता हूँ या फिर उसको बेच सकता हूँ। तो देखा आपने दोस्तों कितना इजी मेथड है, पहला वाला भी दूसरा वाला भी। मेरा सजेशन आपको यही रहेगा कि अगर आपके पास दूसरा iPhone नहीं है, नया iPhone नहीं है, तो जो पहला मेथड बताया iCloud वाला, उसका इस्तेमाल करो। अगर आपके पास नया iPhone है तो सिंपली दोनों iPhone को नजदीक लेके आओ और जो मेथड आपको मैंने बताया डेटा ट्रांसफर का वायरलेस तरीके से, उसको कर लो, वो ज्यादा फास्ट रहेगा। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो आपको अवेयर करने के लिए और आपको बताने के लिए दोनों मेथड्स डेटा ट्रांसफर के पुराने iPhone से नए iPhone पे किस तरीके से अपना सारा डेटा जो है बैकअप करके रिस्टोर आप कर सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आया उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.